हेलो एवरिवन और वेलकम बैक तुमा यूटूब चैनल और आज मैं इस वीडियो में आपको एक famous indicator के बारें बताऊंगा जो की trading view पे बिलकुल free of cost है और ये indicator हमारे इंडिया के एक famous option buyer असिट सर के द्वारा develop किया हुआ है और ये indicator को कैसे यूज करका आप अपने option buying को और profitable बना सकते हो और enhance कर सकते हो इसको समझने के लिए आप last तक वीडियो पुरा ध्यान से देखो तो इस indicator का नाम है rank delta ये indicator आपको trade view पे free of cost मिल जाएगा तो मैं आपको आगे बताऊंगी कैसे इसको indicator को लगाना है अपने chart पे ठीक है तो इसके लिए आपको indicator में जाना हो और सिर्फ simple type करना rank delta तो ये indicator आजाएगा rank delta ranks B1.0 ते आप अगर आगे देखोगे तो आपको लिखा रहेगा असित पती मतलब मैं आपको starting में बोला कि ये indicator हमारे famous option बायर इंडिया के असित सर के द्वारा develop किया हुआ है तो इसको आपको लगा लेना चार्ट पे बहुत सा लोड होने में time लगता है क्योंकि इसमें बहुत सारी indicator होते हैं ये क्या करेगा कि अगर यह आप rank delta यूज करोगे और अगर आप nifty या bank nifty option buying कर दो तो उसके लिए बहुत आपको helpful रहेगा क्योंकि ये आपको scenario बता देगा कि कैसे हमारे nifty या bank nifty के heavyweight stocks हैं वो कैसे perform कर रहे हैं कितना उसमें selling का चांस है और कितना buying का चांस है आप जैसे screen पर देख पा रहे हो ठीक है तो यह पूरा indicator आप इंडिकेटर लगाते ही आपका नीचे साइड में चार्ट भी चलते रहेगा और यह indicator को लग जागा अब अगर आप at least मैं यह नहीं बोलुगा कि आप डिरेक्ट इस इंडिकेटर को यूज करके जाकर buy या sell करो अगर यहां पे सब कुछ sell दिखा रहा तो buy तो नहीं करोगे उससे तो बच जाओगे मेरा motive यह बता आने का यह नहीं कि आप इसको देखके सब क्योंकि आप चार्ट पर प्राइज एक्सें सपोर्ट सब कुछ काम करता है तो मैं यह नहीं बोलुगा कि आप डिरेक्ट इसको यूज करके जाके buy करो sell करो इससे आप एक idea ले सकते हो कि market का momentum क्या है और stock उस specific stock का momentum क्या ठीक है त मैं आपको यह recommend करूँगा कि आप इस indicator को 15 minute chart पर plot करो उससे का होगा कि आपको एक 15 minute का view मिल जाएगा थ्वासा एक मतलग at least उस दे का मोटा मोटी आपको समझ में आने लएगा कि market कि सिर्फ वे में जा रहा है bullish है कि बेरिस है तो इसलिए आपको आप इसको 15 minute chart पर यूज कर 7, 8, 9, 10, 10 indicator है मतलब अभी जैसे क्या होता है कि मालो हम अगर nifty में trade करते तो उसमें maximum 3-4 indicator लगाते है अपना coach moving average super trend लेकिन इसमें total 10 indicator है एक index या एक stocks को analyze करने के लिए सुचो कितनी अच्छी बात है मतलब आपको जाला दिमाग नहीं लगाना है सिर्फ आगर आप इसको भी नहीं करोगे तो at least आप against नहीं लोगे मतलब अभी क्या हो कि देखो यहां से आपको nifty as example लो nifty है अब यह आपको at least almost सारे indicator sell दिखा रहे है ठीक है तो at least अगर price action में आपको अगर कहीं अगर यह दिखता है कि buy करना अगर मार्केट फ्लक्ट्वेटर और उपर जा रहा तो आप at least buy नहीं करोगे आपको पता है कि already सबको सारे indicator हमें sell दिखा रहे है रहें डेल्टा के तो at least buy नहीं करोगे वो कुछ नीचे का level break करेगा निफ्टी तो आप put buy कर सकते हो ठीक है ना call at least नहीं buy करोगे अभी जैसे bank nifty है bank nifty भी देखो को तो एक जो alligator वो slip दिखा रहे है बाकि सारे sell दिखा रहे है तो आप put buy कर सकते हो इस scene में लेकिन नीचे कुछ breakdown होना चाहिए कुछ support का break होना चाहिए नीचे कि तो आप तब आप buy करो उससे आपको इससे का confidence level built होगा कि यह यार इतने सारे indicator sell दिखा रहे है तो अगर कोई नीचे का important level break होता तो आप put buy करके easily इसको hold कर सकते हो ठीक है तो यह अभी example अभी मालनों आपको bank nifty में trade करना है ठीक है और आपको यह भी देखना मेंशा कि अगर आप nifty bank nifty में option buying करते हो तो आप यह देखो कि जो इसके main heavy components है वो कैसा perform कर रहे है आपको bank nifty में trade करना है तो आप at least kotak bank देखो तो सब कुछ sell है Axis bank देखो तो almost सब कुछ sell है SBI देखो तो SBI में कुछ कुछ indicator buy दिखा रहे हैं बाकि सब sell है HDFC देखो सब sell है तो at least आप buy का तो scenario कभी condition में नहीं बनाओगे ठीक है न यह इसको use करने का main motive मेरा यह है आपको बताने का कि आप at least trade against में मतलो ठीक है न अगर आपको 10 indicator बता रह आता है तो आप at least buy नहीं करोगे आप call बाई नहीं करोगे वेट करोगे ठीक है तो यह पूरा ठीक है यह प्रॉपर तरीका है रैंक डेल्टा इंडिकेटर यूज करने का तो आसा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा धन्यवाद